सुख सागर छठा स्कंद, दूसरा अध्याय। इस अध्याय में आज हम पढ़ेंगे श्री हरि के दूतों द्वारा भगवान के नाम की महिमा का हाल वर्णन। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले हर अध्याय को आप सुनिश्चित होकर सुन सकें। तो चलिए इस अध्याय को आरंभ करते हैं। श्री सुखदेव जी कहने लगे, हे राजन, यमदूतों से अजामिल के अन्याय करने का हाल सुनकर श्री विष्णु भगवान के दूत बोले कि यमराज के यहाँ बड़ा अन्याय है, कुछ न्याय नहीं होता, क्योंकि उनके दूत बिना अपराध साधु लोगों को भी दुख देते हैं। अब यमराज पाप तथा पुण्य का सब वृत्तांत जानने पर भी अन्याय करेंगे तो संसारी काम जिसमें कोई अपने अधर्म का हाल नहीं जानता, किस प्रकार चलेगा? जिसके विश्वास पर कोई आंचल में सिर रखकर सोवे, वही उसका सिर काट ले और माता पिता अपने पुत्र को जहर दे दें तो उसकी रखवाली कौन कर सकता है? तुम लोगों ने रामायण नाम की महिमा नहीं सुनी, जो मनुष्य जानकर या भूल से, डर से या हँसी से भी भगवान का नाम लेता है, उसके सब बड़े बड़े पाप जैसे सुवर्ण चोरी, गौ, ब्राह्मण, तपस्वी व माता पिता को मार डालने, गुरु की स्त्री से भोग करने, शराब पीने तथा कटुवचन कहने पर भी अंत समय में भगवान का नाम लेने से छूट जाते हैं। इस ब्राह्मण ने मरते समय नारायण का नाम अपने मुख से लिया है, उसी के प्रताप से अनेक जन्मों के पापों से छूटकर वह ब्राह्मण बैकुंठ का अधिकारी हुआ है। उस नाम के लेने तथा पाप के छूटने के बाद इसने ऐसा कोई अपराध नहीं किया जो यह दंड का भोगी हो। नारायण का नाम लेने से अधिक कोई प्रायश्चित पापों को छुड़ाने वाला जगत में नहीं होता। कदाचित किसी यज्ञ व तप, होम आदि में भूल हो जाए, राम तथा कृष्ण का नाम लेने से वह शुद्ध हो जाता है। कोई तीर्थ, व्रत, नियम, जप, तप, यज्ञ, होम आदि दान धर्म में राम राम चार अक्षर मुख से लेता है, उसको परमेश्वर धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ये चारों पदार्थ देते हैं। बड़े बड़े ऋषि मुनियों ने भगवान के नाम का महात्म्य सर्वोत्तम लिखा है। उनका नाम लेने एवं कथा सुनने और भक्ति करने से अनेक जन्मों के पाप छूट जाते हैं। जिस प्रकार संसार में दस बीस मनुष्य एक जगह बैठे हों और उनमें से किसी का नाम लेकर कोई पुकारे तो वह मनुष्य उसकी ओर आंख उठाकर देखता है। उसी प्रकार भगवान त्रिलोकीनाथ ने अजामिल के नारायण नाम पुकारने पर आंख उठाकर देखा था।
जिस प्रकार मनुष्य का रोग जानकर तथा अनजाने में भी दवा खाने से छूट जाता है और आग की एक चिंगारी कपास या लकड़ी के बड़े ढेर को क्षण भर में जला देती है, उसी प्रकार एक बार नारायण का नाम लेने से अनेकों पाप कपास व लकड़ी के समान जलकर नष्ट हो जाते हैं। भगवान ने वेद में ऐसा कहा है कि कोई मेरा नाम भी ले ले तो मैं उसे कृतार्थ कर देता हूँ। जिस प्रकार वन में सिंह की बोली सुनकर मृग भाग जाते हैं, उसी प्रकार राम नाम मुख से निकलते ही पाप मारे डर के शरीर से निकलकर भाग जाते हैं। जब विष्णु भगवान के दूतों ने ऐसी बातें कहकर यम दूतों को वहाँ से भगा दिया और चार भुजा वाले दूतों का दर्शन करने से अजामिल को ज्ञान तथा वैराग्य उत्पन्न हुआ, तब वह भगवान के नाम की महिमा सुनने तथा समझने पर बहुत पछताकर कहने लगा कि मैंने ब्राह्मण के घर जन्म लेकर भी अपना धर्म कर्म छोड़ दिया तथा दासी के वश में रहकर अपनी आयु कुकर्मों में बिताई। इन साधुओं के आने से मेरे प्राण बचे, नहीं तो यमदूत न मालूम मुझको कैसा दुख देते। जिन नारायण जी का नाम लेने के प्रताप से मेरा कल्याण हुआ, उन भगवान का नाम स्मरण कर अब मैं अपना जन्म संभाल लूँगा। अजामिल इस तरह पछताने लगा और विष्णु के पार्षद वहाँ से अंतर्ध्यान हो गए। अजामिल ने उसी समय अपना मन संसारी माया मोह से विरक्त कर लिया। पार्षदों का दर्शन करने के प्रताप से एक वर्ष की आयु उसको और मिल गई। सो वह हरिद्वार में जाकर सच्चे मन से भगवान का ध्यान तथा स्मरण करने लगा। जब इसको वहाँ एक वर्ष ध्यान तथा भक्ति करते हुए बीता, तब बैकुंठ से अति उत्तम विमान उसके पास आकर उतरा। सो वह विमान पर चढ़कर गाता बजाता बैकुंठ को चला गया और चतुर्भुजी रूप होकर वहाँ रहने लगा। यह हाल देखकर देवता तथा ऋषिश्वर उसकी बढ़ाई करने लगे। इतनी कथा सुनकर सुखदेव जी बोले, हे राजन, ऐसे महापापी ने बेटा के धोखे नारायण जी का नाम लिया, सो ऐसी पदवी को पहुँचा। जो कि संसार से विरक्त होकर हरिभजन करता है, उसकी गति का क्या कहना है? उनका भक्त नरक में नहीं जाता। और इसी प्रकार यहाँ पर छठे स्कंद का दूसरा अध्याय समाप्त होता है। लेकिन अगर आपने अभी तक सुख सागर के बाकी अध्यायों का श्रवण नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंकों पर क्लिक करके आप सभी अध्यायों का श्रवण कर सकते हैं।